थोड़ा डर वर लग रहा है कि नहीं?
गर्दा मचा दिए, पूरा यूपी बिहार हिला दिए, आरा जिला उखाड़ दे किला।
दोस्तों jhalak dikhla jaa season 11 के नए एपिसोड में परफॉर्मेंस तो लाजवाब देखने को मिलेगा, लेकिन साथ ही शो में वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट का भी नाम अनाउंस किया जाएगा। जी हाँ, पिछले वीक के एपिसोड में 6 कंटेस्टेंट वाइल्ड कार्ड के जरिए शो में जगह बनाने के लिए परफॉर्मेंस देते हुए दिखाई दिए। अब शो के जजेस इन सभी 6 वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट में से केवल 4 कंटेस्टेंट को शो में जगह देंगे और 2 वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट शो से बाहर हो जाएंगे। अब सभी ऑडियंस का यही सवाल है कि इस वीक कौन कौन सा कंटेस्टेंट सेलेक्ट होने वाला है और क्या इस शो की वायरल कंटेस्टेंट manisha rani को शो के टॉप 11 के लिए सेलेक्ट किया जाएगा या फिर manisha rani इस शो से बाहर हो जाएंगी। और उससे भी जरूरी बात कि अगर शो से manisha rani को बाहर किया जाता है तो क्या इस शो की टीआरपी गिर जाएगी। तो सारा सच जानेंगे आगे की वीडियो में। बस आप सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखना और कमेंट करके ये बताना कि इस शो में आपका फेवरेट कंटेस्टेंट कौन है। देखो भैया, jhalak dikhla jaa season 11 में 6 वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट में से 4 कंटेस्टेंट को सेलेक्ट किया जाना है और आवेश दरबार को शो के टॉप 11 में जगह दिया गया, यानी अब 5 कंटेस्टेंट में से 3 कंटेस्टेंट को सेलेक्ट किया जाएगा। और एक रिपोर्ट्स की माने तो वाइल्ड कार्ड में एक और कंटेस्टेंट को सेलेक्ट किया गया है। जी हाँ, इस वीक सागर पारेख को भी शो के टॉप 11 में जगह मिल चुका है, यानी अब 4 कंटेस्टेंट में से केवल 2 कंटेस्टेंट को सेलेक्ट किया जाना है। अब ऐसे में manisha rani के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि अब मनीषा को हर हाल में अच्छा परफॉर्मेंस देना ही होगा। अगर मनीषा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देती हैं तो यह कहना गलत नहीं होगा कि मनीषा को शो से बाहर किया जा सकता है। तो अब आप बताओ कि आप मनीषा को इस शो में देखना चाहते हो? आप कमेंट करके अपनी राय जरूर देना और हाँ, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक लिए जय हिंद।